हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? मैं हरवीर सिंह आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 Official में स्वागत करता हूं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहां पर आपको सारी चीज़ें जेन्युइन मिलेंगी। और अगर आप टीचिंग लाइन से हैं तो ये चैनल आपके लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट रहने वाला है। तो साथियों, आज की इस वीडियो में मैं आपको काफ़ी इम्पोर्टेंट खबरें बताने वाला हूं। जिन साथियों ने Kvs का एग्ज़ाम दिया है उनके लिए एक बड़ी खबर आ रही है। Kvs ने कल एक अपडेट दिया था, और वो क्या अपडेट है, हालांकि साइट पे नहीं है, लेकिन जो उनका पेज है उस पेज पे, Official पेज पे उन्होंने अनाउंसमेंट की है। क्या अनाउंसमेंट है? उन्होंने कहा है कि जो उनके रिजल्ट्स हैं वो तैयार हैं। जो Kvs के रिजल्ट हैं, PRT के, TGT के, PGT के, सारे रिजल्ट्स तैयार हैं। लेकिन अभी क्या है कि जो चुनाव आयोग है वो उन्हें अप्रूव करता है नहीं करता है, कि हमें परमिशन मिलती है नहीं मिलती है, उसके आधार पर आगे कोई भी काम किया जाएगा। मतलब उनकी तरफ से काम हो चुका है। जैसा कि आप देखते आ रहे हैं कि Kvs का जो काम होता है बहुत अच्छा होता है, स्पीड से होता है और जेन्युइन होता है। हालांकि Dsssb से अगर उसकी तुलना की जाए तो Kvs आप समझ सकते हैं कि बहुत जेन्युइन काम करता है और बहुत ज़्यादा वैकेंसीज होने के बाद भी काम इतनी स्पीड में होता है। तो आप समझ सकते हैं कि उनका जो काम है बिल्कुल रेडी है। बात यह है कि जो चुनाव आयोग है वो उन्हें परमिशन देता है, क्योंकि आप जानते हैं कि आचार संहिता लग चुकी है और कोई भी काम करने से पहले चुनाव आयोग से परमिशन लेनी पड़ेगी। इवन Dsssb भी अगर कोई काम करता है तो चुनाव आयोग से उनको परमिशन लेनी पड़ेगी और उसके आधार पे आगे कुछ किया जाएगा। तो अभी यही है कि काम उनका हो चुका है। उम्मीद यही है कि चुनाव आयोग उनको परमिशन दे दे और जो स्टूडेंट्स हैं, जो कैंडिडेट्स हैं, जो एस्पिरेंट्स हैं, उनका नुकसान ना हो, उन्हें जल्दी से Joining दे दी जाए। तो साथियों, ये अपडेट थी आप लोगों के लिए। तो रिजल्ट वगैरह सारे तैयार हैं, बस अब देरी है कि चुनाव आयोग उनको कब तक परमिशन देता है, देता है या नहीं देता है। और साथियों, ये सारी चीज़ें जानने के लिए आप हमारे चैनल से बने रहिए। Good bye, take care, thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।